नमस्कार मैं हूँ सुमेथ अवस्थी और आप देखरें अपना फेवरेट शो इंडिया चाहता है वो दोनों लॉट आये हैं वही दोनों जिनकी वज़े से कोविड हैलता है मैं बात कर रहा हूँ कोरोना के एक नए वेरियंट की वो वापस आ गया है और वो भीड इस चुनावी मौसम में वापस दिखाई दे रही है जो मार्च अपरेल के महिने में हमारी आखों के सामने थी एक वाइरस है जो अब खुलकर हवाओं में घूम रहा है और भारत भी इसकी चपेट में आता जा रहा है उसके तेवर पदलते हैं और इसके साथ ही उसका डर भी बढ़ता जाता है वो कोरुना का वाइरस है जो अब उमिक्रॉन के रूप में नए नाम से हमारे बीच में आध हमका है आज इंडिया सबसे ज़्यादा यही जानना चाहता है कि ये उमिक्रॉन वाला वेरियंट कहीं कोरुना की तीसरी लहर तो लेकर ने आएगा और ये डर इसलिए भी है कि बंगाल के बाद अब यूपी के चुनाव सर पर हैं पांच राज्यों में चुनाव हो रहे हैं रेलिया जम कर चल रही है तो 35 फीज़ी लोगों को इस बात का डर है कि कहीं ये तीसरी लहर की दस्तक तो नहीं वह इंडिया ये भी जानना चाहता है कि आज अखलेश यादव ने यूपी चुनाव जीतने के लिए जहांसी की रानी वाला कौन सा नया दाव चल दिया है 23 फीज़ी लोग अखलेश यादव के कैमपेन के बारे में और चीज़े जानना चाहते हैं वह इंडिया के दर्शक आज ये भी जानना चाहते हैं कि राकेश टिकेट किसानों को लाठी चलाना सिखा रहे हैं तो इसके पीछे टिकेट का इरादा क्या है कभी ट्रैक्टर इखटा करते हैं कभी बेरिकेट तोड़ते हैं अब लाठी यहादों में है तो टिकेट के किस्तान चाहते क्या है इसको करीब 23 फीज़ी लोगों ने ही देखना चाहा है तो बुल्टिन की शुरुआत करेंगे और सबसे पहले उसी ख़बर के बारे में बात करेंगे जिसको आपने सबसे अधिक वोट देकर देखना चाहा है यानी ओमिक्रॉन का बढ़ता खत्रा जानकारों के मताबिक ये करोना के पुराने वेरियंट से कहीं ज्यादा खतरनाक हो सकता है ये खतरनाक तब और हो सकता है जब रैलियों में बिना मासक और बिना समाजिक दूरी वाली भीड जुटने लगेगी ये इसलिए भी उस हवाल उट रहा है कि चुनाव के बीच रैलियां और रोड शो कहीं कोरुना की तीसरी लहर को तो निमंतरन नहीं दे रहे हैं ये इसलिए भी खतरा है कि कहीं तीसरी लहर आ गई इस वक्त में तो क्या उससे ज्यादा खतरा होगा जो हमने दूसरी लहर की वक्त में मार्च और अप्रेल के महीने में देखा था ओमिक्रॉन क्या डेल्टा से ज्यादा खतरनाक है इसी लिए इस ख़बर को सब देखना चाहते है क्या ये भीड ओमिक्रॉन को दावत देने वाली है क्या ये भीड संक्रमर की तीसरी लहर लाएगी क्या ये भीड देश को फिर मुसीवत में डालेगी ये सवाल इसलिए उठ रहे हैं क्योंकि देश में करोना का खतरा नए सिरे से मंडरा रहा है लेकिन ऐसा लगता है कि इस खतरे से सचेत रहने और रखने की जिम्मेदारी सिर्फ स्वास्त महकमे तक ही सीमित हो गई है क्योंकि नेता तो रैलियों में भीड चुटा रहे हैं ग्रे मंत्री अमिच्छा भीड से नारे लगवा रहे हैं केजरिवाल पठान कोट जाकर भीड के बीच दिल्ली के कसीदे पड़ रहे हैं प्रियंका गांधी की रैलियों का भी यही हाल है कोई ऐसा जंग नहीं है जो बिगेर लड़े जीता जाता है तो यह सब जो कह रहे हैं कि जीतने वाले हैं जब लड़ ही नहीं रहे हैं तो जीतेंगे कैसे अखिलेश शादव भी भीड चुटा कर कुरोना नियमों को तिलांजली दे रहे हैं अखिलेश सिर्फ रैलियों तक ही सीमित नहीं है वो यूपी के किसी ना किसी जिले में रोजाना रोट शो भी कर रहे हैं और इस दोरान उनका कोई भी कारिकरता कोविड नियमों का पाला नहीं कर रहा ये भीड उन्हीं अखिलेश शादव को देखने आई हैं जिन्होंने कभी वैक्सीन लगवाने से इंकार कर दिया था तब ऐसा कहके देश को भ्रमित किया था और अब वो बीजेपी के खिलाफ जुमले तो एक से एक दे रहे हैं लेकिन लोगों को मास पहनने की सला नहीं दे रहे जरा सोचिए ये सारे वही चेहरे हैं जो कुरोना की दूसरी लहर में एक दूसरे पर जिम्मेदारियों का ठीक रपोड रहे थे कोई पीडिद बनकर आसू बहारा था तो कोई साधनों की कमी का रो ना रो रहा था प्रियंका गांधी तो सोशल मीडिया पर सरकार को लानतें भेज रही थी लेकिन चुनावाते ही सब की सुवान पदल गई किसी को रत्ती भर भी एहसास नहीं कि ओमिक्रॉन देश में दाखिल हो चुका है खत्रा कितना बड़ा है उसे ऐसे समझ लीजे कि दुनिया में कोरोना के ओमिक्रॉन वेरियंट के अभी 400 के करीब ही केस है क्योंकि डबलो एचो ने ओमिक्रॉन को वेरियंट ओफ कंसर्ण यानि चिंता की कैटेगरी में रखा है कुछ रिपोर्ट्स के मताबिक ओमिक्रॉन से दोबारा इंफेक्शन का खत्रा तीन गुनाज जादा है वेक्सीन कुछ हद तक तो ओमिक्रॉन के खिलाफ कारगर है लेकिन फूल प्रूफ नहीं है और ऐसे खतरनाक संकेतों के बीच जिन दलों को सामने आकर लोगों से घरों में रहने की अपील करनी चाहिए थी वो उन्हें कभी रोड शो में बुला रहे हैं तो कभी रैलियों में राजनीतिक दलों की तरफ से बंगाल विधानसभा चुनाव में बड़ी लापरवाही बरती गई थी जिसके बाद पूरा राज जी ही दूसरी लहर की चपेट में आ गया था इसी तरह यूपी पंचायत के चुनावों में भी संक्रमण ने सैक्रों जिन्दगियों को लील लिया था और सियासी दल जल्दी नहीं संभले तो वैसा ही हाल फिर से देश को देखना पड़ सकता है ज्यादा पुरानी बात नहीं है आपको याद होगा करीब 6-7 महिने पहले इसी साल यूपी में पंचायत चुनाव थे और उसमें जम कर कुरुना फैल गया था तब यूपी प्रैमरी टीचरस असोसियेशन ने दावा किया था कि चुनाव डीटी पर गए एक हजार 621 शिक्षकों की कोविट की वज़े से मौत हो गई है लेकिन यूपी सरकार और तमाम लोग इस बात को नहीं मान रहे थे टीचरस असोसियेशन बार बार इस बात को कहता रहा मैं ये बात इसलिए आपको याद दिला रहा हूँ और कह भी रहा हूँ कि सतरक रहने की जरूरत है खत्रा इस बात का भी है कि कहीं कोरुना की तीसरी लहर तो नहीं आ जाएगी आगे बढ़ते हैं आज ओमिक्रॉन की चर्चा में बहुत गंभीरता के साथ इसलिए करना चाहता हूँ कि आपको इससे भेहद सतरक रहने की जरूरत है क्योंकि ओमिक्रॉन करीब 36 देशों में इस वक्त फैला हुआ है कल अपने भी देश में इसने 10 तक दे दी है ये ओमिक्रॉन वारस इसलिए इतना खतरनाक है कि ये डेल्टा वेरियंट से जो कि दूसरे लहर में था उस से ये वेरियंट 6 गुना तेजी से फैलता है इस ओमिक्रॉन वेरियंट के पास के 50 से ज्यादा म्यूटेशन्स अलरी नोटिस हो चुके है ओमिक्रॉन इसलिए भी खतरनाक हो सकता है क्योंकि ये स्पाइक प्रोटीन म्यूटेशन से वेक्सीन को चक्मा देने की क्षमता रखता है दरसल स्पाइक प्रोटीन के जरिये ही वाइरिस इनसान की कोशिकाओं में गुसने के रास्ते को खुलता है जो आगे चलकर घातक हो जाता है साथी वैक्सीन ना लगने वालों को संक्रमन का ज्यादा खत्रा बना रहता है और वेरियन्ट की पहचान के लिए जिस जिनोम सिक्वेंसिंग के दरकार होती है उसकी हिंदुस्तान में बेहद धीमी रफ़तार है जिनुम सिक्वेंसिंग की रिपोर्ट आने में चार से पांस दिन लग रहे हैं और ऐसे में ये वारस और अधिक फैल सकता है उन लोगों से जो शुरुआत में तो सस्पेक्ट होते हैं लेकिन पांस दिन बाद जब वो पॉजिटिव निकलते हैं तब तक ये वारस कई और लोगों को अपनी चपेट में ले चुका होता है ये सब कुछ हम आपको इसलिए बता रहे हैं ताकि आप सचेत रहें सरकारों को भी चाहिए कि पिछली बार उनसे जो गलतिया हुई थी वो इस बार बिलकुल नहों अपनी गलतियों से इनसान सीखता है उमीद करते हैं कि तमाम सरकारें चाहे वो राज्यों में हो चाहे वो केंदर की हो वो अपनी गलतियों से सीख ले चुकी होगी लेकिन दिल्ली सरकार तो बिलकुल अरग रहा पर इस वक्त चल रही है आयोध्या दर्शन के नाम पर केद्रिवाल सरकार ने बुजर्गों की जान खत्रे में डाल दी है मैं ये इसलिए कह रहा हूँ कि आज एक अनूठी पहल दिल्ली सरकार ने की है वो भी उस वक्त में जब इस नए वेरियंट के फैलने का खत्रा है बताया ये भी जा रहा है कि बैंगलोर में जो केस आया जो भारती है डॉक्टर इसकी चपेट में आये चैलिस वर्चिये उनकी कोई ट्रेवल हिस्ट्री नहीं थी यानि उनको समुदाय से कम्यूनिटी सही ये बीमारी लगी है अब इसके कम्यूनिटी में फैलने की आशंका इस उधारन के बाद और ज़्यादा है ऐसे में अगर कोई ट्रेने चलवाए और वो भी बुजर्गों के लिए वो बुजर्गों जो ज़्याद जिनको ज़्यादा बीमारी अपनी चपेट में ले सकती है आप समझ सकते हैं कि मैं क्यों है अपनी कंसरन अपना चिंता चता रहा हूँ कैसे में सरकारों को बहुत सोच समझ के काम करना होगा मेरे सयोगी अभिनव गोयल की रिपोर्ट देखे इसर मैं आपसे हाद जोड़ के प्राथना करता हूँ कि इस बड़े हुए ऑक्सीजन के कोटे को दिल्ली तक पहुँचाने में हमारी मदद करें ये वही केजरिवाल हैं जो आठ महीने पहले ऑक्सीजन के लिए हाथ जोड़ रहे थे दूसरी लहर में अपनी सरेंडर कर चुकी सरकार की नाकामियों पर बिलबिला रहे थे लेकिन आज आज ये वहवाही भूठने के लिए बुजर्गों को तीर्थाटन पर आयोध्या भेज रहे हैं खुद स्टेशन पहुचकर लोगों को विदाई दी रही है बुढ़ापे में अगर तीर्थ्यात्र करने का किसी को मौका मिल जाए तो उसकी खुशी का ठिकाना नहीं रहता सब लोग जा रहे हैं अध्या जी दिल्ली के लिए सब लोगों के लिए आशिरवाद लेके आएंगे और मुझे सब से मिलके बहुत अच्छा लगा सब को खुश देखके मुझे भी बहुत अच्छा लगा केजरीवाल के श्रवन कुमार बनने पर हमें कोई अतराज नहीं है वो खुब बने, अच्छे से बने, दूसरी सरकारों के लिए बेंचमार्क भी सेट करें लेकिन सवाल ये है के एक तरफ दिल्ली सरकार अंतरराष्टेय फ्लाइट स्बैन करने की पैरवी कर रही है लेकिन दूसरी तरफ केजरीवाल खुद तीर्थाटन को बढ़ावा दे रहे है सवाल ये के तीर्थाटन जरूरी या ओमीक्रॉन से लड़ा है ओमीक्रॉन के खत्रे के बीच बुजर्गों को आयोध्या भेजना चा उनकी जान से खिलवार नहीं है क्या दिल्ली सरकार ओमीक्रॉन के खत्रे से निपटने के लिए पूरी तरह तैयार है कोरोना की दूसरी लहर में हेल्थ सिस्टम में जो कमिया थी चा वो दूर हो गई है चा दिल्ली के लोगों को कोरोना से उन्होंने पूरी तरह जागरू कर दिया है बिमारे हो रहा है वो इस फ़री माइल टाइप तो ठेक है लेगिन जो बुजर्गों है जिसको को माइल्ड होके रहेगा ऐसा बात नहीं है तो इसलिए ये बहुत जुरूरी है कि हम COVID-appropriate behavior मान के चले और वैक्सीन, वैक्सीनेशन का बारे में आगे बड़े और वैक्सीन्स लगा लें अब आपको ये दिखा देते हैं कि दिल्ली के लोगों में ओमिक्रॉन को लेकर कितनी जाग रूपता है जब हमने इसका reality टेस्ट किया तो देखिए कैसे दिल्ली फेल हो गई विख य będę ब़ने वारे आपको पता है, अगर मास्क लगें वो भी भीगजाएगा पहली बात तो मुझे नहीं लगता कोई वाइरेस है, यह सव है politics, ठीक है? मैं नहीआ दिल्ली के लोगों को बीक रिद्गर क करने के लिए भी वैसे ही युद्ध स्थर पर काम करते जैसे की तीरत यात्रा के लिए किया है अच्छा होता अगर केजडिवाल दिल्ली के लोगों के बीच जाकर उन्हें मास्क लगाने और कोरोना अप्रोप्रेट बेहवियर के लिए प्रेरित करते जैसे वो लोगों को स्टेशन पर जाकर तीर्थ यात्रा करवा रहे हैं आज वो एध्या भेज रहा है गिर्किट भी इस बात को लेकर शर्मा गया होगा कि मेरे से ज़्यादा रंग बदलने वाला है एक वेक्टि दिल्ली में रहता है हालकि एक अच्छी बात ये है कि दिल्ली सरकार ने पिछली बार जो घलतियां की थी उससे थोड़ा बहुत सबक लिया है दिल्ली सरकार का दावा है कि उसने उमिक्रोन के संभावित खत्रे को देखते हुए 30,000 अक्सीजन बेट तयार किये हैं इन 30,000 बेट में से 10,000 आईसियू बेट हैं परवरी 2022 तक 6,800 नए आईसियू बेट और तयार हो जाएंगे अस्पतालों ने भी सबक लेते हुए खुद में सुधार किया है दिल्ली के लोकनायक अस्पताल में इस वक्ते एवी पी न्यूस की टीम मौजूद है और कोरोना की तीसरी लहर जो आशंकित है उसे देखते हुए तैयारियां अस्पताल में मुकम्मल दिखाई दे रही है क्या कुछ तैयारियां सबसे पहले आप देखिए ये 25 बेट का एक वोड जो है वो आईसी वोड जो है उसे तैयार किया गया है दिल्ली की स्वास्त विवस्ता देश के दूसरे इलाकों के मुकाबले बहुत मजबूत है फिर भी देश ने देखा कि कैसे डेल्टा वेरियंट की वज़े से कुरोना की दूसरी लहर में सब कुछ चौपट हो गया था और इस बार ओमिक्रॉन वेरियंट तो उससे भी जादा खतरनाक लग रहा है इसलिए बहुत जरूरी है कि सरकार दूरदर्शी सोच के साथ तैयारी करे दरसल इस नए वेरियंट ओमिक्रॉन का खत्रा कोई कम नहीं है इसको आप बड़े खत्रे के तौर पर देख सकते हैं इसलिए आप सबसे मेरी एक विंती है कोरोना से बचने के लिए जरूरी है कि आपको मास्क पहन कर रखना है टीका नहीं लगवाया है तो टीका जरूर लगवाएं बचाव बहुत बड़ा कबच हो सकता है इस संक्रमण को रोकने का एबी पी न्यूज हैश्टेग मास्क अप इंडिया नाम की महीम चला रहा है आप भी इसका हिस्सा बनिये अपनी मास्क वाली सेल्फी हमें भेजिये उससे हम इसी तरीके से हरोज दिखाते हैं ताकि आपकी तस्वीरों को देकर बाकी लोग भी प्रेड़ना ले सकें कि उनको मास्क पहन कर रखना है हम ये जागरुकता भी हाँ चला रहे हैं आपको याद दिला रहे हैं कि मास्क सबसे बड़ा बचाव है कोविट की महामारी से बचने का जो लोग इसमें हिस्ता ले रहे हैं उन तमाम लोगों का मैं तहे दिल से शुक्रिया भी अदा करना चाहता हूँ बात क्योंकि वारस की चल रही है तो आपको याद होगा जब कोरुना की दूसरी लहर की आठ हुई थी तो हरिद्वार में एक कुम्ब चल रहा था उसको रोका नहीं गया बलकि तब के उत्राखन के मुक्मंतरी तीरत सिंग रावत ने एक विवादित बयान दिया था उन्होंने कहा था कि गंगा मैया के आशिरवाद से कुरुना नहीं पहलेगा यास्था का अपमान था और इसका नतीजा ये निकला कि कुरुना जिंदगी पर मौत बन करना थे लगा जब हम संविधान में एक धर्म निर्पेक्ष राज हैं तो धर्म कर्म इंसान का निजी मामला होना चाहिए लेकिन ऐसा होता नहीं है केजरिवाल सरकार मुफ्त तीर्थाटन कर करा रही है जिसमें हिंदूों को अयोध्या दर्शन कराये जा रहा है तो मुसल्मानों को अजबेर शरीफ और सिक्कों को करतारपुर सहाब सरकार ले जा रही है ममतब एनरजी सरकार दुर्गा पूजा पंडालों को पचास हजार रुपे देती है तो मजजितों के इमामों को धाई हजार रुपे देती है उत्राखंड की धामी सरकार ने केलाश बांसरों वर यात्रा पर मिलने वाली सबसीडी को दोगुना कर दिया है विदेश की शिवराज सिंग चोहान सरकार सीनियर सिटिजन को मुफ्त में एक धार्मिक स्थर पर तीर्थाटन कराती है और ये सब होता है आप से मिलने वाले टेक्स है हलाकि कोरोना की दुस्ती लहर से लगता है कि कई सरकारों ने सबक सीखा है इसलिए शुरुआती तैयारिया अभी जोर उस पर काफी दिया जा रहा है करनाटक में ही कल ओमिक्रॉन के दो मामले आये थे आज मुक्यमंतरी बासवराज बोमई ने हाई लेवल मीटिंग मुलाई जिसके बाद तैयुआ कि केरल और महराज से पंदरा दिनों में आई यात्रियों की जाँच की जाएगी साथी नेगेटिव रिपोर्ट लेकर आए विदेश से आए लोग एरपोर्ट से बाहर जा पाएंगे वहीं दिल्ली सरकार ने 30,000 आक्सीजन बेड और 10,000 आईस्यू बेड तयार रखने का दावा किया है दिल्ली का कहना है कि उसके अस्पदालों के पास साड़े साथ सो मीटरिक टन आक्सीजन की शमता है वहीं एरपोर्ट पर जाँच के साथ पॉजिटिव आए जाने पर जिनों सिक्वेंसिंग भी कराई जाएगी बात उत्तर प्रदेश की करते हैं उत्तर प्रदेश में केन सरकार की गाइडलाइन्स लगनों एरपोर्ट पर लागू होगी और लक्षण वाले यात्रियों की आटी पीसियार जाच कराई जाएगी बात महराश की करें तो वहाँ पर तीन देशों दक्षिन अफरीका, बोथस्वाना और जिंबोवे से आने वाले यात्री साथ दिन तक कंपल सरी आईसोलेशन में रहेंगे वहीं बिहार में सरकारी अस्पतालों में हाई इलर्ट कर दिया गया है और नालंदा मेडिकल कॉलेश हॉस्पिटल में एक सो बेड तयार रखे गए हैं जबकि पश्चिम अंगाल में पंदरा दिसंबर तक कोविड नाइटीन प्रोटोकॉल लागू होगे यानि रात ग्यारा से सुबह पांच बजे तक जरूरी सेवा के अलावा सारा आरा जाना आवागाए आवागमन बंद रहेगा इधर संसर तक उमिक्रोन की गूंज सुनाई पड़ रही है और सरकार का कहना है कि उसने तयारियां पूरी कर ली है और इस बार वो हालात नहीं होंगे जो हमने मार्च अप्रेल में देखे थे कोरोना का ओमिक्रोन वेरियंट फिर से पूरी दुनिया को मुसीब्तों के नए समंदर में कैसे डाल सकता है इस पर पेरिस के अंतराश्य संस्था और्गनाइजेशन फॉर एकनोमिक को ऑपरेशन और डेवलपमेंट यानी से पर ट्री पर लॉट्री है उसमें और लंबा वक्त लग सकता है जी ट्वेंटी देशों में महेंगाई दर तीन दशमलों नौ फीजदी से चार दशमलों चार फीजदी तक बढ़ सकती है और भारत भी इसी जी ट्वेंटी ग्रूप का सदसे है देश में कोरुनों का खत्रा फिर से मन रा रहा है तो दूसरी तरह पत्रकार कोरुना के चलते संसक्त की कारवाई को कवर करने पर लगी पावंदी का मुद्दा उठा रहे हैं कल दिल विपक्षी पार्टियां भी सरकार से सवाल पूछ रहे हैं राहूल गांदी ने भी इस मुद्दे पर सवाल उठा दिये हैं मीडिया के अजादी को लेकर विपक्ष के सांसत भी पत्रकारों के साथ खड़े नजर आ रहे हैं अगर आप हम लोगों को नहीं अंदर जाने देंगे तो रिपोर्टिंग क्या होगी पूल की लब आजाद हैं तेरे पूल जवा अब तक तेरी है कुछ इसी तेवर के साथ पत्रकार ने सरकार के खलाफ विरोत का विगुल गुरुबार को पुका था और आज पत्रकारों के साथ विपक्ष के नेता राहूल गांधी ने ना सिर्फ अपने सुर जोड़ दिये बलकि सरकार पर थी तीखा निशाना साथा पत्रकारों के संसत में प्रवेश की पावंदी को लेकर सांसत ही सरकार को कट घरे में खड़ा कर रहे हैं क्या चाहते हैं कि पत्रकार सही घटना करम ना पकड़े वहां के विमर्ष को कैप्चर ना करें मैं समझता हूं कि इस तरह की प्रविर्टियों को जो सरकार के अंदर है उससे बाहर आना चाहिए जैसे पहले चल रहा था वैसा सारे जनलिस्ट को अंदर आने देना चाहिए यहां पर प्रेस कॉंफेंस करने की और बाइट्स देने की अनुमुति देना चाहिए और यह सरकार पता नहीं क्यों इतना डरती है वो देश की जनता की आवाज पकरता से रखते हैं और सवाल पूछते हैं सरकार से हो या विपक्षते हो उनको इस बहाने कोविट की आड में उनको पार्लिमेंट में एंट्री नहीं देना मैं मानती हूँ कि डिमोक्रिसी पे एक और बड़ा हमला कर रहे हम नहीं जाहिए क् अब आपको बताते हैं कि मामला क्या है सरकार ने संसद में प्रवेश को लेकर पत्रकारों पर पावंदिया लगाई थी ये पावंदिया कोरोना काल के दौरान लगी थी पत्रकारों को लॉट्री सिस्टम से सत्र कवर करने दिया जा रहा था अब जब पूरी विवस्था वापस बच्री पर लॉट आई लेकिन पत्रकारों पर लगी पावंदिया नहीं हटाई गई है संसद की बात लोगों तक पहुंचाने में आ रही दिक्कतों के चलते ही पत्रकार पावंदिया हटाने की मांग कर रहे हैं दिल्ली से संबार दाता अजातिका सिंग के साथ अंकित गुप्ता की रिपोर्ट दरसल कोविट के समय पर तमाम प्रतिबंद लगे संसत के सत्र के टाइमिंग में बदला हुआ दो सत्रों में संसत चलने लगी उसी वक्त मीडिया पर भी प्रतिबंद लगे थे क्योंकि भीडबाट से बचना था ये प्रोटोकॉल का भी एक तरीके से कोविट प्रोटोकॉल के लिए भी जरूरी था लेकिन अब जबकि चीजने खुल गई हैं बाजार खुल गए हैं मंदिर खुल गए हैं चर्च खुल गई हैं मॉल खुल गई हैं हवाई जास खुल गए हैं ट्रेन चल गई हैं पब चल रहे हैं डिसको चल रहे हैं पर संसत में पत्रकार अभी भी बहुती मिलनी चाहिए लेकिन दरसल ऐसा हुआ नहीं है इसी लिए पत्रकार चाहते हैं कि संसद में खासकर लोकसबा जो सचवाला है वो इस पर गंबीरता से विचार करें क्योंकि मीडिया की जो रिपोर्टिंग होनी चाहिए पारलेमेंट से वो बहुत ही लिमिटेड हो गई है वो नहीं उपा रही है कैमरे के साथ अंदर नहीं जा सकते हैं मुबाइल से फुटेज लेकर आप तक पहुंचाया जाता है खासकर संसद होन के परिसर का मीडिया को लोकतंतर का चौथा स्तंब कहा जाता है और लोकतंतर तभी मजबूत रह सकता है जब कलम पाबंदियों से आता है आप देखिए कि 2015 और 2016 में हालात सुद्रे थे लेकिन फिर बिगड़ने शुरू हो गए इसे और भी सुधारने की इस वक्त जरूरत है अखले शादब की चुनावी रनीती में आपको बताऊंगा उससे पहले आज की लीड स्टोरी पर अपनी राय आपको बता देता मेरी राय ये है कि तीसरी लहर के खत्रे को देखते हुए दूसरी लहर वारी लापरवाही सरकारों से इस बार ओमिक्रॉन के आने के बाद नहीं होनी चाहिए अगर आप मेरी इस राय से सहमत हैं तो मुबाइल लंबर 7-8-239-44-001 पर मिस्ट कॉल दें और अज सहमत हैं तो अगर मिस्कॉल नहीं दी है तो मुझे आपकी कॉल का इंतजार है शो के आखिर में अपनी राय के नतीजे क्या हैं वो भी आपको जरूर दिखाऊंगा कि कितने लोग सहमत हैं कितने नहीं हैं आगे बढ़ते हैं समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अकले शादव आज ब अब वहीं से अकले शादव ने जहांसी की रानी वाली रनीती बनाई है क्या है यह रनीती काम्याब होगी क्या क्या अकले शादव बुंदेल खंड में अपना दम दिखा पाएंगे इसी को जानने के लिए मेरे सही होगी अजय दुबेया और रूबिका लियाकत ने एक और उन लोगों की नजर से भी देखा जो इस त्यात्रा में आना चाहते थे देखिए यह एक्स्क्लूजिव रिपोर्ट जहां जहांसी के लोग अब भारती जन्ता पार्टी के जहांसे में नहीं आएंगे भावान को वो ही याद करता है जो तकलीफ और परिशानी होता है बुंदेल खंड में अपनी विजय यात्रा खत्म करने को अखिलेश के लिए जहांसी की रानी के चहर से बढ़िया और क्या हो सकता था वो शहर जहां की विरांगना लक्ष्मिबाई ने 1857 के गदर में अंग्रेजों को नाको चने चबवा दिये उसी शहर से सियासी रण का बिगुल फूक रहे हैं अकिलेश वो भी उन्हीं रानी लक्ष्मिबाई के जरिये जो राष्टवात की सबसे बड़ी प्रतीक मानी जाती है लक्ष्मिबाई उन्होंने अंग्रेजों को नाक से चने चबवा दिये थी अंग्रेजों को खदेर दिया था अंग्रेजों से भी खराब बिवार किया किसानों के साथ इन्होंने जीब से कुशल दिये किसान सुना अपने अखिलेश ने बीजेपी की तुलना अंग्रेजों से कर दी दरसल ये बुंदेल खंड का वो इलाका है जो बीजेपी का गड़ है न तो पिछले विधान सबह चुनाओं में और ना ही 2019 के लोग सबह चुनाओं में अखिलेश की पार्टी का यहां खाता खुल पाया था अब अखिलेश मुंदेल खंड की जनता से डबल इंजन की सरकार का हिसाब किताब करने को कह रहे हैं अखिलेश की रणीती कानूम व्यवस्था से लेकर रोजगार पर योगी सरकार को घिरने की है पहुँच गई हो फीर पीट करके की वैपारी को मार दिया हो कई दूसरा उधारन हो तो बता दो हमें तो फिट के पाई पर कास गंज में बताओ कोई नौजमान फासी लगा लेगा पार्टी जनता पार्टी मारो और डरा रही है राज करो एक तरफ बीजेपी यूपी में बहतर कानून व्यवस्था का दावा कर रही है तो दूसरे तरफ गोरकपूर और कास गंज की घटना के जरिये अखिलेश उस दावे को न सिर्व भोत्रा साबित करने में लगे हैं बलकि यूपी पुलिस को ही कट घरे में खड़ा कर रहे हैं चाहे कानून व्यवस्था की बात हो खेती खलिहानी की समस्या रही हो या फिर करोना की समय की दिक्ते अखिलेश अपनी चुनावी सभाव में बार-बार इनी विश्यों पर बात कर रहे हैं जिननावाले बयान के बाद अखिलेश कोई भी ऐसी बात नहीं कर रहे हैं जिससे वोटों का धुर्वी करण हो अखिलेश समझ चुके हैं कि अगर वोटों का धुर्वी करण हुआ तो इससे नुक्सान उनके ही हिसे आएगा आज जहांसी में जब अखिलेश रोड शो कर रहे थे तो उनकी काफी व्यस्तता थी लेकिन उस व्यस्तता में भी उन्होंने भी पी नियूस के लिए समय निकाला और अपना चुनावी राजनीति का रोड मैप सब के सामने रख दिया मतुरा का मुद्धा बीजेपी ना आगे किया तो अखिलेश ने इसे पेट से जोड दिया अखिलेश की रणनीती साफ है वो बीजेपी के निशाने पर रहना चाते है ताकि जनता तक ये संदेश पहुँचा सके कि बीजेपी को कोई टकर दे रहा है तो वो समाजवादी पार्टी है इसके पीछे उनकी रणनीती ये है कि मुस्लिम वोटों का बटवारा नहो सत्ता विरोधी हवा का फायदा उन्हें मिले कॉंग्रेस बीजेपी किनारे लग जाएं बीजेपी से दूरी बनाने वाली छोटी पार्टियों के पास सिर्फ उन्हें चुनने का विकल्प हो सीधे मुकाबले में चीत की संभावना बढ़ जाए अखिलेश यादव ने छोटे दलों को जोडने वाली अपनी रणीती को बीपी न्यूस के साथ साजह किया अखिलेश ने बीपी न्यूस को एक्स्क्लूजिव जानकारी दी कि उनकी पार्टी का ओवैसी की पार्टी से कोई गड़ जोड नहीं होने जा रहा उन्होंने भले ही आम आदमी पार्टी के नेता संजह सिंग के साथ तस्वीर खिचवा ली लेकिन सीटों पर कोई बात नहीं हुई लेकिन आरेल्डी को वो जरूर चोड़ना चाहते हैं उत्तर प्रदेश चुनाव में चंद महिनों का वक्त बाकी है अभी ऐसे कई आरोप प्रत्यारोप लगेंगे लेकिन चुनाव खत्म होने तक जो जन्ता के दिलों में जगए बनाने में काम्याब होगा वही यूपी पर राज करेगा पर बात किसानों की करते हैं किसान भले ही अपने आंदोलन को गहर राजनितिक कहें लेकिन बड़ा सच यह है कि किसान आंदोलन का सीधा असर चुनावी राजनिति पर पड़ रहा है बीजेपी तो यह आरोप भी लगाती है कि करशी कानून वापस लेने के बाद भी किसान आंदोलन को जारी रखने के पीछे वज़े यूपी का चुनाव है इस गर्मा गर्मी के बीच राकेश टिकेट एक नए रूप में आप सामने आ रहे हैं गाजेपुर में टिकेट का लटहत अफ्तार देखने को मिला है और वो किसानों को लाठी चलाने की ट्रेनिंग दे रहे हैं क्या है टिकेट का ये लाठी चलाने की ट्रेनिंग वाला दाओं, क्या है इसकी पीछे की वज़े, यही जानने के लिए आपको देखनी होगी हमारी ये खास रिपोर्ट। किसान अंदोलन में दो पहिये पर चलते ट्रैक्टर के कर्तब तिल्ले की सब्कों पर खूब हुए। अब क्या आने वाली 26 तारीक को लाठी का हुनर भी दिखाने की त्यारी में है राकेश टिकेट। सरकार से किसानों की मांगों के लिए दो दो हाथ करने के बाद तिकेट अपने साथियों के साथ लट लेकर दो दो हाथ कर रहे हैं। राकेश टिकेट अपने साथियों को लाठी चलाने की ट्रेनिंग दे रहे हैं। लेकिन इस ट्रेनी के पीछे की बज़े क्या है। लेकिन इस ट्रेनिंग करते तस्वीरे बाहर आईं तो बीजेपी ने इस पर सवाल खड़े कर दिये बीजेपी सांसदों को शक है कि कहीं लाठी की ट्रेनिंग के पीछे इंसा की तैयारी तो नहीं है। हैं फिलाल वक्त हो रहा है ब्रेका ब्रेक के बाद आपको दिखाएंगे फाइनल रिजल्ट भी इस पोल के और बात होगी आज के शब्द की भी आप देखते रहे हैं इंडिया चाहता है। ABP News आपको रखे आगे ABP News आपको रहा है। झाल झाल